ग्राम बमनाली के ग्रामीण नवंबर माह का निःशुल्क राशन नहीं मिलने की शिकायत को लेकर कलेक्टर को दिया था आवेदन, पाई गई अनियमितता, दोषियों पर होगी कार्रवाई। पार्टी प्रधानमंत्री गरीब कल्याण योजना के तहत हर राशन कार्ड के प्रति व्यक्ति को पाँच किलो राशन मुफ्त दिया जा रहा है। कोरोना काल में आर्थिक स्थिति से जूझ रहे गरीब लोगों के लिए प्रधानमंत्री ने निःशुल्क राशन की योजना शुरू की थी। ग्राम बमनाली में संचालित राशन दुकान पर उपभोक्ताओं के नवंबर माह का निःशुल्क राशन व शक्कर नहीं मिलने को लेकर दुकान के सामने कुछ दिन पूर्व विरोध किया था। इसके बाद कलेक्ट्रेट पहुंचकर राशन नहीं मिलने की शिकायत को लेकर कलेक्टर को आवेदन देकर शिकायत की थी। तत्पश्चात कलेक्टर ने तत्काल खाद्य विभाग के अधिकारियों को जांच के लिए निर्देशित किया था। मौके पर पहुंचे खाद्य विभाग के अधिकारियों ने बमनाली पहुंचकर जांच की। जांच दौरान अनियमितता पाई जाने का पंचनामा भरकर एसडीएम को प्रस्तुत किया गया। एसडीएम ने संबंधित राशन दुकान के स्वयं सहायता समूह को नोटिस जारी कर जवाब मांगा है। एसडीएम घनश्याम धनगर ने शनिवार को जानकारी देते हुए बताया कि ग्राम बमनाली के ग्रामीणों द्वारा शिकायत प्राप्त हुई है। बमनाली में खाद्य वितरण को लेकर अनियमितता की जा रही है, उसकी जांच के लिए कल जीएसओ को भेजा गया था, उनके द्वारा जांच की गई है। साथ ही आज संबंधित सोसाइटी के मैनेजर को मौके पर भेजा गया, वो भी वितरण व्यवस्था बनाए रखने के निर्देश दिए हैं। उनके द्वारा व्यवस्था भी बनाई गई है और कल से नियमित रूप से जिन लोगों को नवंबर माह का राशन उपलब्ध नहीं मिला है उनको राशन उपलब्ध कराया जाएगा। साथ ही समूह संचालक जिसके द्वारा अनियमितता की गई है उसको नोटिस जारी किया गया है। निर्धारित समय में संतोषजनक जवाब नहीं मिलने पर उसके विरुद्ध कार्रवाई के साथ साथ एफआईआर दर्ज भी कराई जाएगी और जितना राशन अनियमितता की गई है उतने को जो बाजार मूल्य है जितना उसके आधार पर उसकी वसूली की कार्रवाई भी की जाएगी।
बमनाली के ग्रामीणों के द्वारा शिकायत प्राप्त हुई थी कि बमनाली में खाद्यान्न वितरण को लेकर अनियमितताएँ की जा रही है। उसकी जांच के लिए कल जेएसओ को भेजा गया था, उनके द्वारा जांच की गई है। साथ ही आज संबंधित सोसाइटी के मैनेजर को भी वहाँ मौके पे भेजा था और वितरण व्यवस्था बनाए रखने के निर्देश दिए थे। उनके द्वारा व्यवस्था भी बनाई गई है और कल से नियमित रूप से वहाँ पे जिन लोगों को नवंबर माह का राशन नहीं मिला है उनको राशन उपलब्ध कराएंगे। साथ ही समूह संचालक जिसके द्वारा अनियमितता की गई है उसको नोटिस आज जारी किया है। निर्धारित समय में संतोषजनक जवाब नहीं मिलने पर उसके विरुद्ध कार्रवाई के साथ साथ एफआईआर भी दर्ज कराई जाएगी और जितना राशन की अनियमितता की गई है इतने की जो बाजार मूल्य जितना उसका बनता है उसकी वसूली करवाई जाएगी।
पार्टी में मोबाइल दुकान पर चोरी की वारदात को अंजाम देने वालों को पुलिस ने पकड़ा, चोरी किए गए मोबाइल को किया जब्त, मामला दर्ज। पार्टी थाने पर 8 दिसंबर को फरियादी लोकेश भावसार द्वारा उसकी इलेक्ट्रॉनिक दुकान में वीवो कंपनी का मोबाइल चोरी होने को लेकर आवेदन दिया था। पुलिस ने आवेदन के आधार पर अज्ञात चोर के खिलाफ धारा तीन में मामला दर्ज कर जाँच में लिया था। पुलिस ने सीसीटीवी फुटेज के आधार पर चोर को पकड़ लिया है। साथ ही दुकान में चोरी हुए वीवो कंपनी का मोबाइल भी उसके कब्जे से जब्त किया है। थाना प्रभारी आर के लोवंशी ने शनिवार को जानकारी देते हुए बताया कि इलेक्ट्रॉनिक दुकान पर ग्राहकों की काफी भीड़ थी। उसी भीड़ भाड़ में वेरवाड़ा के माना पिता प्रेम बारेला ने सीरीज मांगकर दुकानदार को चकमा देकर काउंटर पर रखा एंड्रॉयड मोबाइल कीमती अट्ठाईस हजार दो सौ रुपये की चुरा कर भाग गया, जिसे सीसीटीवी कैमरा में देखकर पहचाना गया। इसके बाद पुलिस टीम द्वारा आरोपी से पूछताछ की गई। इस दौरान मुखबिर द्वारा उक्त आरोपी को पहचाना गया और नगर के बाजार में से पुलिस ने उसे गिरफ्तार किया। पुलिस ने आरोपी का नाम मना उर्फ मोना, पिता प्रेम सिंह, जाति बारेला, उम्र 20 वर्ष, निवासी ग्राम वेरवाड़ा का होना बताया।
ग्यारह तारीख को थाना पाटी पर लोकेश भाव भावसर द्वारा एक रिपोर्ट की कि उसकी इलेक्ट्रॉनिक दुकान पर काउंटर पर एक वीवो कंपनी का बत्तीस हज़ार दो सौ रुपये का मोबाइल रखा था, जो मना नाम के व्यक्ति ने उसके काउंटर से मोबाइल चुरा लिया था। उसको सीसीटीवी फुटेज में देख करके चिन्हित कर करके उससे गिरफ्तार कर मोबाइल जब्त किया है।
सर आरोपी को भी गिरफ्तार किया?
हाँ, आरोपी गिरफ्तार किया है।
सर आरोपी का नाम क्या है?
आरोपी का नाम मना।
पाटी थाने में भी रविवार को सूदखोरों के विरुद्ध लिया जाएगा आवेदन। पाटी शासन के निर्देश अनुसार जिले में भी सूदखोर लोगों के खिलाफ विशेष अभियान चलाया जा रहा है, जिसके तहत पुलिस अधीक्षक दीपक कुमार शुक्ला के मार्गदर्शन में पाटी थाने में भी रविवार 12 दिसंबर को थाना प्रभारी आर के लोवंशी द्वारा सूदखोरों के खिलाफ शिकायत प्राप्त की जाएगी। थाना प्रभारी आर के लोवंशी ने शनिवार को आमजनों से आह्वान किया है कि वे निर्भीक होकर अपनी शिकायत उन्हें दें, जिससे शासन के निर्देश अनुसार दोषियों पर कठोर कार्रवाई की जा सके।
सर कल किस प्रकार का शिविर आयोजित किया जा रहा है?
कल थाना पाटी पे वरिष्ठ अधिकारी गणों और मध्य प्रदेश शासन के आदेश के पालन में कल पाटी पर एक शिविर का आयोजन किया गया, जिसमें जो ग्रामीण लोगों से, ग्रामीण लोगों द्वारा जो कोई ब्याज पर कुछ सामान रख करके कुछ पैसे से लिए जाते हैं तो वो उनसे अधिक मात्रा में ब्याज लेते हैं और इस कारण वो आर्थिक रूप से काफ़ी परेशान रहते हैं। तो ऐसी शिकायतों का कल थाना पाटी पर निराकरण किया जाएगा। समय कल 11 बजे से 4 बजे तक का रहेगा।
RPTV NEWS की खबरें पाने के लिए लाल कलर का सब्सक्राइब बटन दबाइए, साथ ही नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन दबाइए और साथ ही आरपीटीवी की न्यूज़ की खबरों को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए।